हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 26 अगस्त से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो उत्तर प्रदेश daily current affair का वीडियो है ये यूपी के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को रेगुलर जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, 2021 और 2022 में जो जीआई टैग दिए गए हैं विभिन्न उत्पादों को, तो कौन सा उत्पाद किस राज्य से संबंधित है, तो इसको जो हम एक बार रिवाइज करेंगे। तो सोजत मेहंदी को जीआई टैग दिया गया था साल 2021 में, तो ये कहाँ से संबंधित है? ये राजस्थान से संबंधित है। नागालैंड के नागा खीरा को जीआई टैग दिया गया। चिरारा खुंग मिर्च और तामेंगलोंग ऑरेंज को जीआई टैग दिया गया जो कि मणिपुर से संबंधित है। अब दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में किस राज्य के नागा खीरा को जीआई टैग दिया गया, तो आंसर आपका होगा नागालैंड। अगर इस तरह से पूछा जाए कि जो सोजत मेहंदी है इसे जीआई टैग दिया गया है, किस राज्य से संबंधित है, तो आप याद रखेंगे राजस्थान से संबंधित है। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वाडाकुलम सफ़ेद प्याज ये महाराष्ट्र से संबंधित है और इसे भी जीआई टैग दिया गया। असम की जुड़िमा राइस वाइन को जीआई टैग दिया गया। उत्तर प्रदेश से देसावरी पान जो कि महोबा में है, तो महोबा से रिलेटेड है देसावरी पान उत्तर प्रदेश का, इसे जीआई टैग दिया गया। कुट्टी कटूर आम और रेडियूर मिर्च ये केरल से संबंधित है, इसे जीआई टैग दिया गया। कन्याकुमारी जिले की लौंग को जीआई टैग दिया गया, तमिलनाडु से संबंधित है। मिंदोली केला, हरमल मिर्च, मीठे पकवान के खाजे ये गोवा से संबंधित हैं और इन्हें भी जीआई टैग दिया गया। उत्तराखंड से किसे जीआई टैग दिया गया, तो कुमाऊं जीरा ऑयल, थुलमा कंबल और मनुष्यारी राजमा ये उत्तराखंड के उत्पाद हैं जिन्हें जीआई टैग दिया गया। और हाल ही में आपको याद होगा, कल या परसों के वीडियो में आपको बताया था कि बिहार के मिथिला मखाना को जीआई टैग दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। दोस्तों, आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है कि इस जिले में स्थित बांके बिहारी मंदिर को काशी विश्वनाथ की तर्ज पर बांके बिहारी मंदिर का कॉरिडोर बनाए जाने का प्रस्ताव बनाया गया। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मथुरा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ओडीओपी योजना के अंतर्गत जिलों के उत्पादों को कितनी श्रेणी में रैंकिंग प्रदान की जाएगी? तो पांच श्रेणी में दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गंगा सहित सभी नदियों की निगरानी ऑनलाइन करने का निर्णय लिया? तो ये जो निर्णय है वो हमारे उत्तर प्रदेश में लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने सभी पुरस्कारों को एक मंच पर लाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल, ऑप्शन नंबर ए इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया? तो पंजाब में इसका उद्घाटन किया गया। अगला है, बांग्लादेश मूल की फहमीदा अजीम ने किस श्रेणी के तहत पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता? तो इन्हें जो है इलस्ट्रेटेड रिपोर्टिंग और कमेंट्री की श्रेणी के तहत पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, यूईएफए चैंपियंस लीग खेलने वाली कौन भारत की पहली भारतीय फुटबॉलर बन गई हैं? तो ये बन गई है मनीषा कल्याण। अगला क्वेश्चन है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने हाल ही में किस ग्रह की नई तस्वीरें खींची हैं? तो बृहस्पति की जो है नई तस्वीरें खींची गई हैं, ये इमेज आप देख सकते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश यूरोपीय संघ में फास्टेस्ट एजिंग कंट्री यानी कि तेजी से बूढ़ा होने वाला देश बन गया है? तो ये बन गया है पुर्तगाल। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अवैध शराब, नशीली दवाओं के व्यापार की जांच के लिए एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Uttar Pradesh. दोस्तों हमारे उत्तर प्रदेश में जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनके आदेश के बाद राज्य सरकार ने एक एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया है। किसका ध्यान रखेंगे, एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स, इसका गठन जो है किया गया। क्यों किया गया है? तो जो मादक पदार्थ हैं उसकी तस्करी की जांच के लिए इसका गठन किया गया है। आधिकारिक बयान के अनुसार ये बताया गया कि एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स की निगरानी अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक करेंगे। तो यहां से याद रखेंगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मादक पदार्थों की तस्करी की जांच के लिए एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया है? तो उत्तर प्रदेश में इसका गठन किया गया है।
अब दोस्तों ये जो एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया गया है तो इसका काम क्या होगा? तो जो मादक पदार्थ हैं, जैसे बात करें आ, क्या होता है, गांजा हो गया, आपने सुना होगा कई बार गांजा जब्त किया गया, इसके अलावा अफीम है, इसके अलावा मार्फिन है, तो ये जो सारे मादक पदार्थ हैं इनको जो है जब्त करना, इनको पकड़ना, जो इनका उपयोग करते हैं या इसके अलावा इनका जो निर्माण करते हैं, तो ऐसे गिरोह को पकड़ना इस टास्क फोर्स का काम होगा। इसके अलावा जो अवैध शराब के परिवहन और निर्माण के बारे में जो अवैध निर्माण किया जाता है, जो अवैध शराब है, तो उसकी भी जांच जो है इसी टास्क फोर्स के माध्यम से की जाएगी। तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखेंगे, उत्तर प्रदेश सरकार ने एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया है मादक पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किन फलों पर प्रोजेक्ट परमिट को समाप्त करने की घोषणा की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, आंवला और चिरौंजी पर। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने किसानों को एक बड़ी राहत दी है। किस तरह से राहत दी है? तो जो आंवला और चिरौंजी है, जो आंवला और चिरौंजी है फल है, तो इसके अभिवहन शुल्क माफ किया गया है, यानी कि transit fee waived on amla and chironji. तो अभिवहन शुल्क जो है इस पर माफ किया गया है। ये दोनों फल वन उपज में आते हैं और किसानों को इनकी बिक्री के लिए वन विभाग में अभिवहन शुल्क जमा कर ट्रांजिट परमिट बनवाना पड़ता है। इसके लिए सरकार जल्द कैबिनेट में प्रस्ताव लाने जा रही है। इसके पास होने के बाद किसान आंवला और चिरौंजी को आसानी से बेरोक टोक बाजार में अच्छे दामों पर बेच सकेंगे। तो यहाँ से याद रखेंगे कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो दो उत्पाद हैं, कौन कौन से, आंवला और चिरौंजी, इस पर जो है अभिवहन शुल्क माफ किया है। और क्यों किया है? क्योंकि ये जो दोनों फल हैं ये वन उपज में आते हैं और इसी वजह से किसानों को इनकी बिक्री के लिए किसी भी तरह का जो अभिवहन शुल्क है वो नहीं देना होगा। और इसके माफ होने से जो किसान हैं उन्हें जो है काफ़ी लाभ होगा और वो आंवला और चिरौंजी को आसानी से बेरोक टोक बाजार में अच्छे दामों में बेच सकेंगे। तो उत्पादों का नाम ध्यान रखेंगे आंवला और चिरौंजी पर। अगला क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी ने हिंदी में क्षमा शर्मा को बाल साहित्य पुरस्कार 2022 देने की घोषणा की है। उनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, आगरा से। दोस्तों जो प्रसिद्ध लेखिका हैं क्षमा शर्मा, इन्हें हिंदी के लिए साहित्य अकादमी का बाल साहित्य पुरस्कार 2022 दिया जाएगा। साहित्य अकादमी ने बुधवार को इसकी घोषणा भी की है और जो लेखिका हैं क्षमा शर्मा, इन्हें जो है क्षमा शर्मा की चुनिंदा बाल कहानियों के लिए इस प्रतिष्ठित पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। क्षमा शर्मा के साथ ही उर्दू के लिए जफर कलामी और अंग्रेजी के लिए अर्शिया सत्तार समेत 22 भाषाओं के लेखक और लेखिकाओं को इस वर्ष यह पुरस्कार दिया जाएगा। और जो क्षमा शर्मा है ये उत्तर प्रदेश के आगरा जिले की रहने वाली हैं। तो यहाँ से याद रखेंगे कि हिंदी के लिए बाल साहित्य जो पुरस्कार है वो किसे दिया गया, किसे दिया जाएगा अभी, तो ये दिया जाएगा क्षमा शर्मा को और इनके नाम की घोषणा जो है कर दी गई है। और इसी तरह से अगर देखा जाए उर्दू के लिए, तो उर्दू के लिए यहाँ पर आपने देखा जफर कलामी, ठीक, नाम ध्यान रखेंगे उर्दू के लिए। अंग्रेजी के लिए तो अर्शिया सत्तार, इन्हें जो है अंग्रेजी के लिए। इसी तरह से जो भी 22 भाषाएं हैं तो सभी को जो है इस वर्ष ये पुरस्कार दिया जाएगा, बाल साहित्य पुरस्कार। खासकर ध्यान रखेंगे हिंदी का, तो हिंदी का क्षमा शर्मा को, जो कि हमारे उत्तर प्रदेश के आगरा जिले से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट अस्पताल का उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, हरियाणा में। यहाँ पर आप इमेज देखिए, ये एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है जो कि कहाँ पर के बनकर के तैयार हुआ, तो हरियाणा में ये बनकर के तैयार हुआ। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में जो एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है उसका उद्घाटन किया। कहाँ पर है ये? तो हरियाणा के फरीदाबाद में ये बनकर के तैयार हुआ और इसका नाम क्या है? तो अमृता अस्पताल इसका नाम रखा गया है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है। दोस्तों, इस अस्पताल की अगर बात की जाए कि कितनी जगह में ये बनाया गया है, तो 133 एकड़ भूमि पर यह बनाया गया है और इस अस्पताल में 2600 बेड हैं। इसको बनाने में कितना खर्चा आया है? लगभग तो 6000 करोड़ रुपए का इसमें खर्चा आया है। और दोस्तों, यहाँ पर सभी तरह की, सभी तरह के जो इलाज है वो यहाँ पर आपको सुविधा दी जाएगी। जो विश्व स्तरीय इलाज हैं वो हरियाणा में वो यहाँ पर उपलब्ध रहेंगे। दोस्तों, इसकी खासियत की अगर बात की जाए इस प्राइवेट अस्पताल की, तो एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है। इसकी जो लागत है वो 6000 करोड़ रुपए के लगभग आई है लागत इसको बनाने में। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर चार सौ अट्ठानवे कमरों वाला गेस्ट हाउस भी है। चार सौ अट्ठानवे कमरों वाला यहाँ पर एक गेस्ट हाउस भी है। और दोस्तों इसके अलावा भी इसकी कई सारी खासियत है, जैसे रोगियों के लिए एक हेलीपैड की यहाँ पर व्यवस्था होगी, यानी हेलीपैड की भी यहाँ पर सुविधा उपलब्ध रहेगी। इसी तरह से यहाँ पर अगर बात की जाए कि किस तरह की जो सुविधाएं हैं मेडिकल की वो यहाँ पर उपलब्ध होंगी, तो इक्यासी तरह की खास जो मेडिकल सुविधाएं हैं वो यहाँ पर उपलब्ध होंगी। दोस्तों यहाँ पर देखा जाए कि कितने कर्मचारी रहेंगे, कितने डॉक्टर्स रहेंगे, तो दस हज़ार से ज़्यादा यहाँ पर जो है कर्मचारियों की संख्या होगी। इसके अलावा आठ सौ डॉक्टर यहाँ पर कार्यरत रहेंगे। तो ये सारी सुविधाएं यहाँ पर रहेंगी, ये सारी खासियत हैं अमृता अस्पताल की। तो नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एशिया का सबसे बड़ा जो प्राइवेट अस्पताल है वो कहाँ पर बनकर के तैयार हुआ, तो हरियाणा के फरीदाबाद में। और नाम क्या है, तो अमृता अस्पताल। इसका उद्घाटन किसने किया, तो पीएम नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया है।
अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली समग्र शूटिंग रेंज का उद्घाटन कहां पर किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, INS Karn में। आईएनएस कर्ण में भारत की पहली समग्र इंडोर शूटिंग रेंज का उद्घाटन किया गया। शूटिंग रेंज को उन्नत लक्ष्य प्रणालियों से लैस किया गया, जिसमें संबंधित नियंत्रण सॉफ्टवेयर है, ताकि कर्मियों को उनके फायरिंग कौशल में सुधार करने में मदद मिल सके। आईएनएस कर्ण दोस्तों क्या है? तो आईएनएस कर्ण नौसेना में पहला और देश की एकमात्र सैन्य इकाई है जिसने इंडोर शूटिंग रेंज को विकसित और संचालित किया है। और ये है क्या? तो ये नौसेना पोत है। आईएनएस कर्ण ये एक नौसेना पोत है। भारतीय विशेष अभियान बलों, मार्कोस या समुद्री कमांडो के लिए एक सम, समर्पित ये पोत है। तो ये जो पोत है आईएनएस कर्ण, तो इसी में इंडोर शूटिंग रेंज का उद्घाटन जो है किया गया है और भारत में ऐसा पहली बार है जब इस जो है किसी पोत में इंडोर शूटिंग रेंज का उद्घाटन किया गया। तो ध्यान रखेंगे आप इसका नाम आईएनएस कर्ण में भारत की पहली समग्र इंडोर शूटिंग रेंज का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आतंकवाद के विरुद्ध अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक की मेजबानी कौन करेगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, हमारा देश भारत। दोस्तों जो हमारा देश है भारत, ये साल 2022 जो अभी चल रहा है, तो अक्टूबर मंथ में जो आतंकवाद के विरुद्ध संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की एक बैठक आयोजित की जाएगी तो उसकी मेजबानी करेगा। ये जो बैठक होगी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की, इसमें 15 देशों के राजनयिक इसमें शामिल होंगे। दोस्तों जो भारत है इसका कार्यकाल, जो ये संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है इसमें भारत का जो कार्यकाल है वो दिसंबर 2022 में समाप्त हो जाएगा। अब ये क्या मतलब है कि इसका जो कार्यकाल है वो समाप्त हो जाएगा? तो दोस्तों क्या है कि जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है यूएनएससी, यूएनएससी इस इसमें कितने सदस्य देश हैं? तो इसमें कुल 15 सदस्य देश हैं। कितने हैं ध्यान रखेंगे, 15 इसमें सदस्य देश हैं और 5 इसमें स्थायी सदस्य हैं और 10 इसमें अस्थायी सदस्य हैं। और जो अस्थायी सदस्य होते हैं वो प्रत्येक 2 वर्ष के लिए जो है उनका कार्यकाल रहता है, 2 वर्ष के लिए चुने जाते हैं और उसके बाद जो है उनका फिर से कार्यकाल बढ़ा दिया जाता है। तो इसी तरह से जो हमारा देश भारत है ये एक अस्थायी सदस्य है और इसका जो कार्यकाल है वो दिसंबर 2022 में समाप्त होने वाला है। दोस्तों जो इसमें स्थायी सदस्य देश हैं 5, वो कौन कौन से हैं तो उनके नाम भी ध्यान रखेंगे आप। चीन है, फ्रांस है, रूस है, ग्रेट ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका। ये 5 जो देश हैं ये स्थायी इसके सदस्य देश हैं और 10 इसके अस्थायी सदस्य देश हैं। दोस्तों यूएनएससी की अगर हम बात करें तो यूएनएससी है क्या? तो इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या है? यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल, ये इसका फुल फॉर्म है। और हिंदी में क्या कहेंगे तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, ये इसका हिंदी में कहेंगे। दोस्तों यूएनएससी है क्या? तो आप लोग जानते होंगे जो संयुक्त राष्ट्र है, संयुक्त राष्ट्र के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, तो जो संयुक्त राष्ट्र है इसी के छह अंग हैं संयुक्त राष्ट्र के, और उन्हीं छह अंगों में से एक है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र है इसके छह अंग कौन-कौन से होते हैं? तो सुरक्षा परिषद है, यानी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, महासभा, सचिवालय, आर्थिक और सामाजिक परिषद और न्यायसीता परिषद। ये छह अंग होते हैं संयुक्त राष्ट्र के, और उन्हीं में से एक अंग होता है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का। और दोस्तों जो सुरक्षा परिषद है इसकी अगर हम बात करें कि इसका दायित्व क्या है, यानी जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है इसका कार्य क्या है, तो दोस्तों इसका जो कार्य है वो ये है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना, यही इसका कार्य होता है। और दोस्तों ये जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है इसे विश्व का सिपाही भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि वैश्विक शांति और सुरक्षा का जो उत्तरदायित्व है वो इसी के ऊपर होता है, तो इसी वजह से इसे विश्व का सिपाही भी कहा जाता है। तो आप ध्यान रखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की जो अक्टूबर 2022 में बैठक होगी उसकी मेजबानी कौन करेगा, तो हमारा देश भारत जो है इसकी मेजबानी करेगा। और ये जो बैठक है ये आतंकवाद के विरुद्ध ये बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें 15 देश के राजनयिक इसमें शामिल होंगे। और दोस्तों जो अस्थायी देश हैं उनमें अगर हम बात करें कि कौन-कौन से देश इसमें अस्थायी हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्बानिया है, ब्राजील है, गैबोन है, घाना है, भारत है, आयरलैंड है, केन्या, मैक्सिको, नॉर्वे और यूएई, ये जो है इसके अस्थायी सदस्य देश हैं। और जो स्थायी सदस्य देश हैं वो यहाँ पर हैं, चीन से लेकर के फ्रांस, रूस, यूके और यूएस। अगला क्वेश्चन है, किस तेल और गैस शोधन कंपनी ने हाल ही में राजस्थान के सांचोर में गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Hindustan Petroleum. Hindustan Petroleum Corporation Limited ने हरित ऊर्जा और पर्यावरण प्रबंधन के लिए प्रतिबद्धता की दिशा में एक उत्कृष्ट कदम के तहत राजस्थान राज्य के सांचोर में गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है। तो ध्यान रखेंगे, आपसे अगर पूछ लिया जाए कि किस कंपनी ने, तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने जो है कहां पर राजस्थान राज्य के सांचोर में गोबर से संपीड़ित बायोगैस परियोजना की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लंबी उंगलियों वाले चमगादड़ की नई प्रजाति किस देश में खोजी गई? तो ये जो प्रजाति है वो खोजी गई है भारत और श्रीलंका में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। यहां पर आप इसकी इमेज देख सकते हैं। दोस्तों हाल ही में भारत और श्रीलंका में एक चमगादड़ की नई प्रजाति की खोज की गई है और ये जो नई प्रजाति है इसकी जो उंगलियां हैं वो लंबी हैं। इस प्रजाति का नाम क्या रखा गया है, तो नाम ध्यान रखेंगे आप, मिनी ऑप्टेरस फिलिप्सी इसका नाम रखा गया है, जो ये नई चमगादड़ की प्रजाति है। दोस्तों ये जो लंबी उंगलियों वाला लंबी उंगलियों वाला, लंबी उंगलियों वाला जो चमगादड़ है ये किस परिवार से संबंधित है? तो मिनी ऑप्टेरस परिवार से ये संबंधित है और दुनिया भर में लगभग 40 प्रजातियों के एक बड़े समूह का ये हिस्सा है। इससे पहले दोस्तों चमगादड़ की एक प्रजाति पाई गई थी, वो किस तरह की थी? तो मोटे अंगूठे वाले चमगादड़ की प्रजाति पाई गई थी और उसे नाम जो है क्या दिया गया था? तो गिल स्क्रोपस मेघालयंस उसको नाम दिया गया था। ठीक, ये जो है कहाँ पर पाए गए थे? मेघालय में पाए गए थे, इसी वजह से इसे ये नाम दिया गया था। तो अभी ध्यान रखेंगे आप कि चमगादड़ की नई प्रजाति पाई गई है और वो कैसी है, तो इसकी जो उंगलियां हैं वो काफ़ी लंबी हैं और इसको नाम क्या दिया गया? तो मिनी ऑप्टेरस फिलिप्सी इसको नाम दिया गया। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि मिनी ऑप्टेरस फिलिप्सी एक हाल ही में प्रजाति पाई गई है, किस जीव से संबंधित है? तो ध्यान रखेंगे आप चमगादड़ से ये संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, साल 2022 का लिबर्टी मेडल किस देश के राष्ट्रपति को दिया जाएगा? तो यहां से आप इमेज से ही जान सकते हैं कि कौन है ये, तो ये यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं वोलोदिमीर जेलेंस्की, जिन्हें साल 2022 का लिबर्टी मेडल दिया जाएगा। दोस्तों जो यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं वोलोदिमीर जेलेंस्की, इन्हें 2022 का लिबर्टी मेडल प्रदान किया गया। दोस्तों अक्टूबर 2022 में एक समारोह आयोजित होगा जहां पर इन्हें जो है इस मेडल से सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों ये जो लिबर्टी मेडल है ये किसे दिया जाता है, कब स्थापित किया गया था? तो जो लिबर्टी मेडल है ये 1988 में स्थापित हुआ था और ये उन लोगों को दिया जाता है जो दुनिया भर के लोगों की स्वतंत्रता को सुरक्षित करने का प्रयास करते हैं। लिबर्टी मेडल 1988 में स्थापित स्वतंत्रता की खोज में नेतृत्व को मान्यता देने के लिए अमेरिका की राष्ट्रीय संविधान केंद्र द्वारा प्रशासित एक वार्षिक पुरस्कार है। ठीक, ध्यान रखेंगे साल में एक व्यक्ति को दिया जाता है और साल 2022 का ये किसे दिया जा रहा है तो यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को ये पुरस्कार दिया जा रहा है, ये जो मेडल है वो दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में न्यू इंडिया नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Venkaiah Naidu ने। दोस्तों जो हमारे देश के पूर्व उपराष्ट्रपति थे एम वेंकैया नायडू, इन्होंने जो है 24 अगस्त 2022 को एक पुस्तक का विमोचन किया। नाम क्या है तो ध्यान रखेंगे a new India selected writings 2014 to 19, ये जो पुस्तक है इसका विमोचन किया। ये जो पुस्तक है ये केंद्रीय मंत्री और पद्म विभूषण प्राप्तकर्ता अरुण जेटली के चुनिंदा लेखों का संकलन है। जो अरुण जेटली हैं इनकी 24 अगस्त 2022 को पुण्यतिथि मनाई गई और इसी मौके पर जो है जो पूर्व उपराष्ट्रपति थे वेंकैया नायडू, इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन किया। तो यहाँ ध्यान रखेंगे दोस्तों, अभी वर्तमान में अगर देखा जाए कि हमारे देश के उपराष्ट्रपति कौन है तो जगदीप धनखड़ ये वर्तमान में हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं। राष्ट्रपति कौन है तो द्रौपदी मुर्मू ये हमारे देश के राष्ट्रपति हैं। तो दोस्तों ये थे 26 अगस्त से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि बिहार के किस उत्पाद को जीआई टैग प्रदान किया गया। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो नंबर सी था, मिथिला मखाना को। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये रहा आज का क्वेश्चन, भारत सरकार द्वारा किस लोक नृत्य को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया। इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.